नमस्कार मित्रों, जय हिंद, वंदे मातरम। आज हम लोग देखने वाले हैं BPSC स्पेशल करंट अफेयर्स, मतलब बिहार के करंट अफेयर्स इसमें शामिल होंगे। कब के? JANUARY 2021 के। दोस्तों जैसा हम लोग जानते हैं बीपीएससी का नोटिफिकेशन जल्दी ही आने वाला है सिक्सटी सेवेंथ का, और Bihar Daroga का भी आपका फाइनल रिजल्ट आ चुका है, तो नेक्स्ट एग्जाम जल्दी ही होगा जिसका फॉर्म भरा जा चुका है, ठीक है। और सार्जेंट का भी एग्जाम होने वाला है। इसके अलावा बिहार के जितने भी एग्जाम्स होंगे उन सब में ये करंट अफेयर्स काफी ज्यादा महत्वपूर्ण होंगे। तो हम लोग JANUARY से लेकर मई तक का करंट अफेयर्स टोटल पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग इस वीडियो में JANUARY 2021 का करंट अफेयर्स पढ़ने वाले हैं, और ये होगा हमारा पार्ट वन। पार्ट टू में मैं ये खत्म कर दूंगा, दो पार्ट में JANUARY आएगा, इसी तरह से दो पार्ट में फरवरी, और टोटल करंट अफेयर्स जो है लगभग दस बारह दिनों में हम लोग पढ़ लेंगे बिहार स्पेशल, ठीक है। बीपीएससी में आप जानते हैं वेटेज बहुत ज्यादा होता है, बिहार से क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, लगभग दस क्वेश्चन तो निश्चित तौर पर पूछे जाते हैं BIHAR Special Current Affairs से। तो यह जो है बहुत ही बेहतरीन वीडियो होने वाला है, बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है आप लोगों के लिए और बहुत ही उपयोगी होने वाला है। साथ ही बीपीएससी मेंस जो देने वाले हैं, बीपीएससी सिक्सटी सिक्स का मेंस भी आने वाला है जल्दी ही, तो वो मेंस भी जो देने वाले हैं उनके लिए भी ये संदर्भ का काम करेंगे, ये जो पॉइंट्स होंगे, ठीक है, और उनके लिए भी यह बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। और एक बार फिर मैं चंद्रवर्धन आपका स्वागत करता हूं PCS EDUCARE में। यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर कर लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, तथा यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाले सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। आइए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। पहला पॉइंट है हमारा, बिहार के सबसे लंबे एलिवेटेड पथ का लोकार्पण किया गया है। जी हाँ, पटना में स्टील से बनाया गया देश का पहला रेलवे ओवरब्रिज का लोकार्पण किया गया है। किसके द्वारा? नीतीश कुमार के द्वारा, ठीक है। तो सबसे पहला तो याद रखना है कि देश का सबसे पहला है पटना में, ठीक है। बनाया किस चीज से गया है? स्टील से। लोकार्पण किसने किया? नीतीश कुमार जी ने किया, ठीक है। और यह कहां से कहां तक है? तो पटना एम्स से लेकर के दीघा तक बारह किलोमीटर लंबा एलिवेटेड रोड बना बनाया जा रहा है, जिससे आरा से छपरा जाने वालों को सहूलियत होने वाली है, ठीक है। तो रोड की जो लंबाई होगी वो बारह किलोमीटर होगी, याद रखिएगा। इसके अलावा लागत जो है इसकी बारह सौ नवासी दशमलव दो पांच करोड़ रुपए है, तो यह भी याद रखिएगा। बिहार के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उसमें फैक्ट्स ज्यादा पूछे जाते हैं, खास करके बीपीएससी में तो एक एक पॉइंट से फैक्ट पूछा जाता है, इसलिए हर आंकड़ा याद रखना जरूरी है, ठीक है। अब ये जो आपका रेल रेलवे ओवरब्रिज जो है उसकी लंबाई कितनी है वो देख लेते हैं। एक सौ छह मीटर लंबाई है किसकी? रेलवे ओवरब्रिज की, ठीक है। और यही जो रेलवे ओवरब्रिज है उसी के पास जो है आपका एलिवेटेड रोड बनाया गया है जो कि 12 किलोमीटर लंबा है। यदि प्रिसाइजली देखें तो 12.27 किलोमीटर ये लंबा है, ठीक है। और ये जो आपका रेलवे ओवरब्रिज है वह आपका पटना दिल्ली रेल लाइन पर बनाया गया है, यह भी याद रखिएगा। और इसकी जो ऊंचाई है, एलिवेटेड रोड जो है इसकी ऊंचाई जो है वो 25 मीटर है, यह भी याद रखिएगा। बिहार का सबसे लंबा एलिवेटेड पथ भी जो है वह बनाया जाने वाला है दानापुर से लेकर बिहटा तक, ठीक है। और यह प्रस्तावित है 30 किलोमीटर इसकी लंबाई होगी और यह बनाया जाएगा एनएचएआई के द्वारा, ठीक है, national highway authority of India के द्वारा। तो यहाँ पर हमारा पहला पॉइंट समाप्त होता है। दूसरा पॉइंट देखते हैं, बिहार से लोकसभा के नए महासचिव कौन चुने गए हैं? तो उत्पल कुमार सिंह, नाम याद रखिएगा, उत्पल कुमार सिंह बिहार से लोकसभा के नए महासचिव चुने गए हैं, जिनका ओम प्रकाश बिरला जो कि लोकसभा अध्यक्ष हैं उन्होंने नाम अधिसूचित किया है, ठीक है। बिहार के जमुई के मूल निवासी हैं ये और इनको कैबिनेट सचिव का रैंक प्राप्त है, ठीक है, यह याद रखिएगा। तीसरा पॉइंट देख लेते हैं, भारत की पहली प्रेसिडेंशियल डिजिटल लाइब्रेरी, बिहार की, सॉरी बिहार की नहीं भारत की, बिहार की भी होगी और भारत की भी होगी। भारत की पहली प्रेसिडेंशियल डिजिटल लाइब्रेरी जो है वह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की एक सौ छत्तीसवीं जयंती के अवसर पर बिहार पॉजिटिव और इंडिया पॉजिटिव नामक संस्था की ओर से आयोजन किया गया था, ठीक है, समारोह का, और इसी में जो है आपका प्रेसिडेंशियल लाइब्रेरी का उद्घाटन किया गया। तो याद रखिएगा, बिहार में भारत की पहली प्रेसिडेंशियल डिजिटल लाइब्रेरी का उद्घाटन किसके जन्म जन्म जयंती पर किया गया? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की याद में उनकी जन्म जयंती, और कौन सी जन्म जयंती? 136वीं जन्म जयंती पर इसका उद्घाटन किया गया। नेक्स्ट है, देश में पहली बार पटना में हाई कोर्ट में पटना हाई कोर्ट में स्टूडियो कोर्ट की स्थापना की गई है, जिसमें वीडियो सिस्टम, यानी कि यहाँ पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग नहीं होगा, वीडियो सिस्टम से वकील जो है वो न्याय कक्ष में बैठे जजों के सामने अपना पक्ष रखेंगे और इसे ही स्टूडियो कोर्ट कहा गया है। इसमें क्या क्या है तो मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता में इसमें एक खंडपीठ तथा दो एकल पीठों का गठन किया गया है, तो यहाँ पर यह याद रखिएगा। इसके अलावा अधिवक्ताओं की जो एंट्री होगी वह ई पास के जरिए होने वाली है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, बेगूसराय स्थित काबर ताल वेटलैंड, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। बेगूसराय स्थित काबर ताल वेटलैंड को रामसर सूची में शामिल किया गया है। अब ये रामसर सूची क्या है? ईरान का एक शहर है रामसर, ठीक है, जहां पर वेटलैंड्स के संरक्षण के लिए आपका सम्मेलन का आयोजन किया गया था और उसी शहर के नाम पर रामसर सूची इसका नाम रखा गया, ठीक है। विश्व में झीलों को बचाने के लिए यह एक प्रकार का सम्मेलन था, ठीक है। मध्य एशिया से प्रवासी पक्षियों का आगमन यहाँ होता है, कहाँ पर? काबरताल वेटलैंड में, ठीक है। वेटलैंड का मतलब होता है आर, नम भूमि, ठीक है। नेक्स्ट, वर्ष 2019 में केंद्र सरकार ने इसको जलीय इकोसिस्टम संरक्षण केंद्रीय योजना के तहत देश के 100 झीलों में शामिल किया था। किसको? कांवरताल झील को। तो यह भी याद रखिएगा, केंद्र सरकार का जो योजना है उसका नाम याद रखिएगा। कांवरताल बिहार का पहला तथा देश का उनचालीसवां रामसर साइट बन गया है। तो देश में टोटल रामसर साइट की संख्या कितनी हो गई है? तो उनचालीस हो गई है। और यह जो है कांवरताल बिहार का पहला आपका रामसर साइट बन गया है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं आपका, इसी को कांवर झील भी कहा जाता है, कांवर ताल या कांवर झील भी कहा जाता है। ठीक है, उन्नीस सौ सतासी में पक्षी विहार का दर्जा इसको दिया गया था, किसके द्वारा? बिहार सरकार के द्वारा। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि उन्नीस सौ सतासी में कांवर झील को या फिर कांवर ताल को पक्षी विहार का दर्जा दिया गया था। और इसका विस्तार कितने क्षेत्र में है? बयालीस किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्र में है, यानी कि तिरसठ सौ ग्यारह हेक्टेयर में। यह भी याद रखिएगा। उनसठ तरह के विदेशी तथा एक सौ सात प्रकार के देसी पक्षी ठंड के मौसम में यहाँ पर देखे जाते थे, लेकिन अब ये इतनी संख्या में देखे नहीं जाते हैं। रामसर साइट के बारे में जैसे मैंने बताया कि विश्व के विभिन्न झीलों के संरक्षण हेतु रामसर ईरान में सम्मेलन हुआ था, उन्नीस सौ इकहत्तर में यह सम्मेलन हुआ था, यह भी याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारत उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में इसका सदस्य बना था, यह भी इंपॉर्टेंट है। दो हज़ार दो से पहले तक कांवर झील भी रामसर साइट्स की सूची में शामिल था। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं, देश में पहली ट्रांसजेंडर पीठासीन अधिकारी, देश में पहली ट्रांसजेंडर पीठासीन अधिकारी कौन बनी है? तो मोनिका दास बनी है, जो कि बिहार विधानसभा चुनाव के दौरान आपकी पीठासीन अधिकारी बनी थी। मोनिका दास इनका नाम है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, देश की पहली ट्रांसजेंडर है तो पूछा जा सकता है। मोनिका दास देश की प्रथम ट्रांसजेंडर बैंकर भी हैं और केनरा बैंक में कार्यरत है। ठीक है, बैंक में काम करने वाली पहली ट्रांसजेंडर भी, महिला ट्रांसजेंडर यह भी जो है वह मोनिका दास ही है। पटना की यह रहने वाली है, सॉरी महिला क्या बोलना पुरुष क्या बोलना, ये तो ट्रांसजेंडर है, तो मैं ये जो है पटना की रहने वाली है। ठीक है, आगे देख लेते हैं एड्स दिवस। एड्स दिवस एक दिसंबर के अवसर पर बिहार में सात नए एआरटी सेंटर खोले जाने की घोषणा की गई है। ठीक है, आ, और ये सेंटर कहाँ कहाँ खोले जाएंगे? तो नालंदा, कैमूर, सुपौल, जमुई, मुंगेर, पूर्णिया और सिवान में। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, ये सातों जगह का नाम जरूर याद रखिएगा। ठीक है, बिहार में अब कुल एआरटी सेंटर्स की संख्या कितनी हो गई है? तो यह संख्या बढ़ करके सत्ताईस हो गई है। ठीक है, पहले बीस हुआ करती थी, सात और जोड़े गए तो सत्ताईस हो गई। और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसका मेंस में भी आप यूज कर सकते हैं इस पॉइंट का, यदि एड्स के बारे में कुछ पूछता है तो। दो हज़ार तीस तक बिहार से एड्स उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है। ठीक है, कोई भी यदि आपका स्वास्थ्य रिलेटेड क्वेश्चन होता है तो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं कि 2030 तक बिहार से एड्स उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट पॉइंट, केंद्र सरकार की पाठशाला की पौधशाला कार्यक्रम के तहत बिहार के 30 स्कूलों में नर्सरी का होगा विकास। केंद्र सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत नर्सरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत आपका ये योजना है पाठशाला की पौधशाला, यह लागू किया जा रहा है। और इसके मानक क्या क्या है, इसमें जो स्कूलों को चुना जाएगा, कैसे स्कूलों को चुना जाएगा वो देख लेते हैं। तो ऐसे स्कूलों को इसमें चुना जाएगा जिसमें 100 मीटर स्क्वायर, कम से कम 100 वर्ग मीटर का खुला मैदान हो, अस्थायी तौर पर पानी का स्रोत हो और चार दीवारी उपलब्ध हो। ठीक है, तो मतलब बाउंड्री भी होना चाहिए। और इसमें क्या होगा, स्कूल के कक्षा 6 से लेकर के 8 तक के स्टूडेंट जो होंगे इसको एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी के तहत इसमें भाग लेंगे और नर्सरी लगाएंगे जिसमें औषधीय तथा फलदार पौधे लगाए जाएंगे। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। ठीक है, बिहार ओलंपिक संघ के अध्यक्ष जो है वो अब्दुल बारी सिद्दीकी को चुना गया है और ये निर्विरोध चुने गए हैं। अब्दुल बारी सिद्दीकी जो कि पूर्व में खेल मंत्री भी रह चुके हैं और इनका निर्विरोध चयन हुआ है। बिहार ओलंपिक संघ का चुनाव जो है 18 अक्टूबर 2020 को हुआ था। हॉकी इंडिया के निवर्तमान अध्यक्ष मोहम्मद मुश्ताक अहमद जो है वह भी इसी चुनाव में निर्विरोध रूप से अवैतनिक सचिव चुने गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अब्दुल बारी सिद्दीकी याद रखिएगा, बाकी याद रखने की खास जरूरत नहीं है। नेक्स्ट देख लेते हैं, नौसेना की 3 महिला पायलटों के बैच में बिहार की लेफ्टिनेंट शिवांगी शामिल हुई हैं। ठीक है, और यही भारत की पहली नौसेना पायलट भी थी, यह भी याद रखिएगा। ठीक है, पहली महिला नौसेना पायलट। ठीक है, इन्होंने डॉर्नियर विमान से समुद्री टोह अभियानों के संचालन हेतु नौसेना में जो है 3 महिला पायलटों का प्रथम बैच शामिल किया गया है, जिसमें दिव्या शर्मा है, शुभांगी स्वरूप है और शिवांगी शामिल है। ठीक है, तो यह नेशनल न्यूज में भी आ जाएगा डिफेंस में, और आपका बिहार के न्यूज में भी आ जाएगा क्योंकि शिवांगी जो है वो बिहार से है। ठीक है, तो याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, निश्चित रूप से पूछा जा सकता है और पहले भी पूछा गया है विभिन्न एग्जाम्स में। तो पासिंग आउट परेड में जो है कहाँ हुआ था पासिंग आउट परेड इनका, ये हुआ था आईएनएस गरुड़ पर। ठीक है, और लेफ्टिनेंट शिवांगी भारतीय नौसेना की प्रथम महिला पायलट भी बन चुकी हैं। कब बनी थी? तो दिसंबर 2019 में। और उन्होंने HAL यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड बेंगलुरु में जो है उसके द्वारा विकसित ड्रोनियर 228 विमान उड़ाया था, फाइटर जेट जो है। ठीक है, आगे देख लेते हैं, टोही विमान है एक तरह से कह सकते हैं, फाइटर जेट नहीं कहेंगे इसको। नेक्स्ट है मैथिली सेवी सम्मान। मैथिली सेवी सम्मान के लिए किसको चुना गया है? तो जितेंद्र नारायण झा को चुना गया है। ठीक है, मैथिली भाषा के ये प्रसिद्ध अनुवादक हैं और लेखक हैं, या होना चाहिए यहाँ पर अनुवादक या लेखक हैं। इन्होंने बंगला, उड़िया और हिंदी में प्रसिद्ध कृतियों का अनुवाद किया है और इनके बहुत सारे इनकी जो इनके बहुत सारे अनुवाद जो हैं वह मिलते हैं। किरण साहित्य शोध संस्थान के द्वारा प्रतिवर्ष मैथिली भाषा में योगदान हेतु किरण मैथिली सेवी सम्मान दिया जाता है। तो यह याद रखिएगा कि किसके द्वारा दिया जाता है और किनको दिया गया है, तो जितेंद्र नारायण झा। नेक्स्ट देख लेते हैं बिहार में जल जीवन मिशन के बारे में। तो बिहार को 1832 करोड़ रुपया जो है प्रोवाइड कराया गया है जल जीवन मिशन के लिए और असम को 1407 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इससे क्या होगा, तो आकांक्षी जिलों तथा एस सी एस टी गांवों में 50 लाख से अधिक घरों में, जो कि बिहार के घर होंगे, उसमें नल लगाए जाएंगे, ठीक है। और लक्ष्य क्या है, इस ये जो जल जीवन मिशन है इसका लक्ष्य याद रखिएगा कि 2024 तक देश के सभी घरों में उच्च गुणवत्तापूर्ण पेयजल उपलब्ध कराना इसका लक्ष्य है। और इसके लिए भारत सरकार से 3.6 लाख करोड़ टोटल आवंटित किए गए हैं, ठीक है। तो यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नेशनल न्यूज में भी आ जाएगा आपका, ठीक है, तो याद रखिएगा। आगे देख लेते हैं स्वच्छता रैंकिंग में पटना की छलांग। पहले जो है पटना <clears throat> आपका हुआ करता था 318वें स्थान पर 2019 में, जो कि 2020 में आ गया है 105वें स्थान पर। तो ये 105वां स्थान जो है वो याद रखिएगा। टोटल शहर इसमें थे बयालीस सौ बयालीस, ठीक है, 4242। और पिछले वर्ष जो स्थान था 318 था। और यह सर्वेक्षण रिपोर्ट जो है वो जारी कौन करता है, स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट, तो यह केंद्रीय आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय के द्वारा स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 की रिपोर्ट जारी की गई। मतलब कि यह जारी किया जाता है केंद्रीय आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय के द्वारा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नीति आयोग के द्वारा यह जारी नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारा रिपोर्ट जो है राज्यों के संबंध में वह आपका नीति आयोग जारी करती है, लेकिन यह जो स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट है यह केंद्रीय आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है। बिहार में पटना जो है वो प्रथम स्थान पर है और पूर्वी भारत के 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की श्रेणी में पटना का 47वां यानी कि अंतिम स्थान है, तो यह भी याद रखिएगा। राज्य स्वच्छता श्रेणी में बिहार अंतिम स्थान पर है, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। और छत्तीसगढ़ का प्रथम स्थान है, यह भी याद रखिएगा, ठीक है। स्वच्छता रैंकिंग से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कैंटोनमेंट में यदि देखें तो दानापुर छावनी का स्थान कौन सा है, 62वां स्थान है देश भर में, ठीक है। और इसमें जो है आपका स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 में चार प्रमुख बिंदु के आधार पर अंक निर्धारित किए गए हैं। टोटल अंक जो था वो 6000 था और चार जितने भी पॉइंट है सब में पंद्रह पंद्रह सौ अंक जो है वह जोड़ा गया है। तो पहला पॉइंट है प्रमाणीकरण, ठीक है, पहला पॉइंट है प्रमाणीकरण, दूसरा है सीधा पर्यवेक्षण, तीसरा है सुविधाओं के स्तर पर प्रगति और चौथा है फीडबैक, ठीक है। तो यह चार मानक जो है वह निर्धारित किए गए इस बार, तो यह चारों मानक भी याद रखिएगा। हो सकता है चार ऑप्शन दे दे और उसमें बोले कि कौन कौन से मानक थे कौन से नहीं थे। 2016 में पटना जो था वो 70वें अंक रैंक पर था, तो 2016 से लेकर अब तक कितना रैंक फिसल गया है पटना का, यह आप देख सकते हैं, प्रगति के जगह पर अवनति हो रही है, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट है संजू यादव के बारे में। संजू यादव को प्लेयर ऑफ द ईयर से सम्मानित किया गया है। संजू यादव महिला हैं, भारतीय महिला फुटबॉल टीम की मिडफील्डर हैं संजू यादव, जिनको 2019-20 सत्र के लिए अखिल भारतीय फुटबॉल संघ के द्वारा, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के द्वारा वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी चुना गया है। तो बहुत ही बड़ी उपलब्धि है इनके लिए, याद रखिएगा नाम संजू यादव। 2019 एसएएफ वुमेन चैंपियनशिप तथा इंडियन वुमेन्स लीग में इन्होंने खिताबी जीत दिलाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। तो यह याद रखना कुछ खास जरूरी नहीं है। अब ये याद रखिएगा player of the year male किसको चुना गया है, तो गुरप्रीत सिंह संधू। यह भी इंपॉर्टेंट है, खेल समाचारों में नेशनल में यह आ जाएगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं सुशासन दिवस के बारे में। तो सुशासन दिवस 25 दिसंबर के अवसर पर बिहार के 11 कलाकारों को अटल सम्मान से सम्मानित किया गया। पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर के अवसर पर सुशासन दिवस मनाया जाता है और अटल सम्मान दिया जाता है, ठीक है। तो यह याद रखिएगा। और भारत सरकार के द्वारा 2014 से सुशासन दिवस मनाने की शुरुआत की गई थी और लोगों को जिम्मेदार अपनी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाना जो है इस दिवस को मनाने का उद्देश्य है, ठीक है। तो यह याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। 2014 तो निश्चित रूप से याद रखिएगा, और 2014 से मोदी जी की सरकार बनी थी तो याद रखना मुश्किल नहीं है। National crime record bureau NCRB का आंकड़ा जारी हुआ है 2020 के लिए, 2020 जारी हुआ है, जो कि 2019 का आंकड़ा बताता है। तो 2019 में आपका ये आपराधिक आंकड़ा होता है जो कि जातीय हिंसा के आधार पर, राजनीतिक हिंसा के आधार पर जो रिपोर्ट है वह जारी किया जाता है। तो 2019 के आंकड़ों के अनुसार जातीय हिंसा में बिहार प्रथम स्थान पर है, ठीक है। तमिलनाडु दूसरे स्थान पर और महाराष्ट्र जो है वो तीसरे स्थान पर। तो जातीय हिंसा में बिहार प्रथम है, ठीक है। इसके अलावा हम और देखेंगे राजनीतिक हिंसा में बिहार का स्थान कितना है, तो पांचवा है। केरल जो है वो पहले स्थान पर है और कर्नाटक जो है वो दूसरे स्थान पर है, याद रखिएगा। वैसे बंगाल भी इसमें होना चाहिए था, लेकिन बंगाल में दीदी के डर से रिपोर्टिंग कौन करता है, करता ही नहीं है रिपोर्टिंग, तो कहाँ से आएगा एनसीआरबी में। नेक्स्ट देख लेते हैं जमीन और संपत्ति से जुड़े हुए विवादों में भी बिहार जो है वह प्रथम स्थान पर है, ठीक है। तो जातीय हिंसा के मामले में और संपत्ति से जुड़े विवादों में बिहार जो है वह प्रथम स्थान पर है, याद रखिएगा। इसमें जो है आपका जमीन और संपत्ति से जुड़े विवादों में कर्नाटक दूसरे स्थान पर है, महाराष्ट्र तीसरे स्थान पर है और यूपी चौथे स्थान पर है, उत्तर प्रदेश, ठीक है। महिला हिंसा में बिहार में प्रगति हुई है कितनी, 9.8% की वृद्धि हुई है। तो यह नहीं होना चाहिए वृद्धि, तो यहाँ पर वृद्धि हो रही है, जहां पर होना चाहिए वृद्धि वहां पर नहीं हो रहा है। स्वच्छता रैंकिंग में वृद्धि होना चाहिए वहां नहीं हो रहा है, लेकिन महिला हिंसा में वृद्धि हो रही है, 9.8% की वृद्धि हुई है, ठीक है। हो सकता है कि रिपोर्टिंग में वृद्धि हुई हो इसलिए यह आंकड़ा आया हो, ऐसा भी संभव है, ठीक है। पूर्वोत्तर भारत का सबसे अत्याधुनिक जंगल सफारी नालंदा जिले में तैयार किया जा रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नालंदा जिले के राजगीर में सफारी बनाया जा रहा है।
और इसको central zoo authority of India ने हाल ही में मान्यता दी है। तो यह जो सफारी बनाया गया है, बनाया जा रहा है, वह राजगीर में बनाया जा रहा है, जो कि नालंदा जिले में है, ठीक है। और यह जो है आपका पूर्वोत्तर भारत का सबसे अत्याधुनिक आपका जंगल सफारी होगा, ठीक है। यह क्षेत्र देख लें तो एक सौ इक्यानवे हेक्टेयर में यह फैला हुआ होगा और इसके लिए स्वीकृत राशि जो है वह 177 करोड़ रुपए आवंटित की गई है। पुरानी परंपरा के अनुसार यहाँ पर नए तरीके से, पुरानी परंपरा के अनुसार लेकिन नए तरीके से, अत्याधुनिक तरीके से मिट्टी, बांस और लकड़ी का जो है आपका कॉटेज तैयार किया जाएगा, जिससे पर्यटन, पर्यटक जो होंगे काफी आकर्षित होंगे और इस क्षेत्र में पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। नेक्स्ट देख लेते हैं कलरव के बारे में, और मेरे विचार में यह तो निश्चित रूप से पूछा ही जाएगा, तो याद जरूर रखिएगा। कलरव के बारे में देखें तो यह बिहार का पहला राज्य स्तरीय या फिर राजकीय पक्षी त्योहार है, ठीक है, जो आयोजित किया गया है। इसको बर्ड फेस्टिवल भी अंग्रेजी में कह सकते हैं। और यह कहाँ आयोजित किया गया है तो नागी नकटी पक्षी विहार में यह आयोजित किया गया है, जो कि जमुई जिला में है, ठीक है। याद रखिएगा, नागी नकटी पक्षी विहार जमुई जिला। वैसे मुझे कुछ जगहों पर जो है आपका बेगूसराय भी मिला, ठीक है, क्योंकि बेगूसराय के भी नजदीक है ये, तो आप यदि ऑप्शन में जमुई नहीं आता है बेगूसराय आता है तो वो भी मार सकते हैं, ठीक है। ये सॉरी बेगूसराय नहीं, भागलपुर, भागलपुर माफ कीजिएगा, बेगूसराय नहीं भागलपुर, ठीक है। तो भागलपुर वन मंडल, बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी और स्थानीय मंदार नेचर क्लब के द्वारा इसका संयुक्त रूप से आयोजन किया गया इस उत्सव का, बर्ड फेस्टिवल का। और इसका उद्देश्य क्या था तो प्रवासी पक्षियों के बारे में स्थानीय लोगों में जागरूकता फैलाना। प्रवासी पक्षी कौन-कौन से आते हैं यहाँ पर वो देख लेते हैं। तो स्टेपी ईगल, यूरेशियन करलेव, इसके अलावा कॉमन ग्रीन सेंक, फरंगिनस, फेरंगिनस डक, यूरेनियम कूट, यूरेशियन कूट और ग्रेट क्रेस्टेड ग्रीव इत्यादि जो है यहाँ पर प्रवासी पक्षियों के रूप में आते हैं, ठीक है। और नोट में यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसलिए मैंने बता, बता रहा हूँ। कहलगांव और सुल्तानगंज के बीच 60 किलोमीटर लंबा विक्रमशिला डॉल्फिन अभ्यारण्य पक्ष, प्रवासी पक्षियों का बड़ा केंद्र है, ठीक है। तो विक्रमशिला डॉल्फिन अभ्यारण्य जो है वह याद रखिएगा 60 किलोमीटर इसकी लंबाई है और पक्षी, पक्षियों का एक, प्रवासी पक्षियों का एक बड़ा केंद्र है, ठीक है। तो आपको बहुत सारे स्टैटिक पोर्शन भी यहाँ से क्लियर हुए। नागी नकटी पक्षी विहार कहाँ है? जमुई जिला में है, ठीक है। इसके अलावा अन्य जो पक्षी अभ्यारण्य है बिहार में महत्वपूर्ण, उसके बारे में देख ले तो भीम बांध वन्य जीव अभ्यारण्य है जो कि मुंगेर में है।
उदयपुर वन्यजीव अभ्यारण्य है जो कि चंपारण में है, और कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य है जो कि एक वेबसाइट आपका रामसर साइट भी है और यह बेगूसराय में है। तो यह तीनों जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है बिहार ज्योग्राफी के लिए, तो याद रखिएगा, ठीक है। बीपीएससी में पूछा जाता है अक्सर ऐसा प्रश्न। नेक्स्ट है आपका बिहार में फ्रेंच आलू की खेती की शुरुआत हुई है। कहां पर शुरुआत हुई है? तो पश्चिमी चंपारण में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कुछ भी नया होता है तो जरूर पूछा जाता है। तो बिहार में फ्रेंच आलू, यहाँ पर पॉइंट छूट गया, फ्रेंच आलू की खेती जो है पश्चिम चंपारण में आरंभ हुआ है। बगहा के रामनगर प्रखंड में, जो कि पश्चिम बंगाल पश्चिम चंपारण में है, बगहा नामक स्थान है जहाँ के रामनगर प्रखंड में फ्रेंच आलू की खेती की शुरुआत हुई है। इसका रंग जो होता है वह जामुनी या फिर बैंगनी होता है, ठीक है। इस ये ऊपर से भी बैंगनी होता है और अंदर से भी बैंगनी होता है, ठीक है। इसका मूल नाम जो है वह है वीटे लोटे। इसका मूल नाम याद रखिएगा वीटे लोटे, ठीक है। और यह जगह भी याद रखिएगा, पश्चिमी चंपारण तो निश्चित रूप से याद रखिएगा। लाभ क्या है इसमें? तो इसमें विटामिन सी होता है और एंटीऑक्सीडेंट्स भी पाया जाता है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अच्छा ये आपका लाभदायक है आलू या, तो इसकी खेती को बढ़ावा दे दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट है आपका सुसंवेदना। सुसंवेदना जो है वह पटना एम्स में 18 बेड का एक पॉलिएटिव केयर वार्ड चालू किया गया है, मतलब कि कैंसर इलाज के लिए यह वार्ड चालू किया गया है 18 बेड का कैंसर उपचार के लिए, और इसी का नाम रखा गया है सुसंवेदना। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद जरूर रखिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ पहला पार्ट हम समाप्त करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में भी आपका 20 या 30 को इसी तरह से पॉइंट होगा, ठीक है, और फिर जो है जनवरी का समाप्त हो जाएगा। हर महीने में आपका 40 से 50 पॉइंट होंगे, तो सब याद रखिएगा, ज़्यादा कुछ खास है नहीं, 250-300 वन लाइनर है तो याद रखने में तो अच्छा है। मैंने इसलिए बनाया है इस तरीके से, थोड़ा विस्तृत बनाया है ताकि आपका मेंस में भी काम आए, और इसके अलावा जो है आपका जो क्वेश्चन स्टैटिक बनता है उसमें भी आपको लाभ मिले। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर जरूर कर दीजिएगा वीडियो को, और कमेंट भी करते रहिए ताकि हमें प्रोत्साहन मिले और भी अच्छे अच्छे वीडियोज बनाने का, और आपकी जो समस्याएं हैं उसकी भी जानकारी मिले, कुछ सुझाव भी मिलता रहे आपसे। और यदि चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जो है आपको आगे आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.